आप देख रहे हैं Asli kisan चैनल। आज बात करेंगे हम आलू में चेचक की समस्या के विषय में। आलू में चेचक एक बहुत बड़ी समस्या है, जिसके कारण हमारे उत्पादन में तो गिरावट आती ही है और साथ में हमारे उत्पाद की कीमत भी बहुत गिर जाती है। किसान भाइयों, जिस खेत में एक बार चेचक हो जाती है उस खेत में हमको तीन से चार साल तक आलू नहीं करना चाहिए और जो हमें बीज का इस्तेमाल करना चाहिए वो चेचक रहित बीज होना चाहिए। बीज को हम अच्छी तरीके से देख लें, उसमें कहीं भी किसी कंद में चेचक तो नहीं है, तभी उसको गड़ाने में उपयोग करना चाहिए। चेचक की बीमारी से बचने के लिए भूमि शोधन और बीज शोधन का बहुत अहम रोल होता है। तो हमको किसान भाइयों बीज शोधन भी करना चाहिए और भूमि शोधन भी करना चाहिए। तो आइए हम देखते हैं कि हमें बीज शोधन और भूमि शोधन किससे और किस तरीके से करना चाहिए जिससे कि हमारी फसल में चेचक ना लगे और कंद चमकदार उत्पन्न हो। किसान भाइयों, जब आलू की फसल लगाने के लिए हम आलू कोल्ड स्टोर से छुटाकर या ख़रीद कर लाते हैं और फिर उसके बाद हम उनको दो दिन के लिए घर में सूखने के लिए फैला देते हैं और दो दिन के बाद जब आलूओं में बड्स यानी किल्ले ना निकले हों, उससे पहले हम बोरिक एसिड के तीन परसेंट घोल को आलूओं के ऊपर स्प्रे करते हैं। लेकिन किसान भाइयों, ये हमें बिल्कुल ध्यान रखना है कि आलूओं में अंकुरण या किल्ले ना निकले हों, क्योंकि ये किल्लों को जला देता है। अंकुरण या किल्ले निकलने के बाद हमको ये स्प्रे नहीं करना है। इस प्रकार हमको अच्छी तरीके से आलूओं को तर कर देना है और आलूओं को पलट पलट कर स्प्रे कर देना है, जिससे कि सभी तरफ आलूओं के सभी तरफ ये बोरिक एसिड लग जाए। अब जो पहले से जिन आलूओं में बड्स या किल्ले निकल आए हैं वो जल जाएंगे, लेकिन जो नए किल्ले निकलेंगे वो बहुत अच्छे और सुरक्षित निकलेंगे। ये तो हो गया हमारा चेचक के लिए बीज उपचार। अब भूमि उपचार के लिए एक एकड़ में दो किलो ट्राइकोडर्मा को हम लगभग बीस से पच्चीस किलो गोबर की खाद में मिला के छाँव में रख देते हैं। छाँव में रखने से पहले ये देख लेना चाहिए कि गोबर की खाद में पर्याप्त नमी है या नहीं है। नमी होना आवश्यक है। ट्राइकोडर्मा को आठ दस दिन छाँव में रखने के बाद शाम को जब धूप ना हो तो उसे एक एकड़ खेत में फैलाकर उसकी तुरंत जुताई करा देना चाहिए। इसके ऊपर धूप नहीं लगना चाहिए, क्योंकि धूप लगने से ट्राइकोडर्मा की फफूंद नष्ट हो जाती है। तो ये हो गया हमारा भूमि शोधन। आप यदि इतना सब कुछ कर लेते हैं तो आप निश्चिंत हो जाइए, आपके खेत में चेचक नहीं लगेगी। आगे फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। जब तक के लिए नमस्कार।